नमस्कार, VKBNews की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। बिग बॉस ओटीटी से मशहूर हुई उर्फी जावेद ने कास्टिंग डायरेक्टर पर शारीरिक शोषण का आरोप लगाया है। तो प्रदेश सरकार ने राज्य के अन्य पिछड़ा समुदाय के युवक और युवतियों को कौशल विकास प्रशिक्षण के लिए योजना लागू करने को मंजूरी दी है। वहीं बॉम्बे हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से सवाल किया है कि क्या वो मुंबई की लोकल ट्रेनों में सिर्फ कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए दो टीके ले चुके लोगों को ही यात्रा की इजाजत देने से जुड़ा पिछले साल का आदेश वापस लेने की इच्छुक है। इसी बीच मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि किसानों की आय दोगुनी करने के लिए कौन से कारगर कदम उठाए जाने चाहिए, इस बारे में नाबार्ड राज्य से चर्चा करके एक नीति तैयार करे। उधर केंद्रीय रा-, रेल राज्य मंत्री राव साहेब दानवे के मुताबिक मुंबई से नासिक होकर nagpur जाने वाली बुलेट ट्रेन की विस्तृत परियोजना प्रारूप तैयार करने का कार्य अंतिम चरण में है। तो प्रदेश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बिग बॉस ओटीटी से मशहूर हुई उर्फी जावेद सोशल मीडिया पर काफ़ी सक्रिय रहती है। वह अक्सर अपने फैंस के लिए अपनी खास तस्वीरें और वीडियो शेयर करती रही है, लेकिन इस बार उर्फी जावेद एक कास्टिंग डायरेक्टर पर शारीरिक शोषण का आरोप लगाने की वजह से चर्चा में है। उन्होंने कास्टिंग डायरेक्टर ओबेद अफरीदी पर आरोप लगाया है कि वह उनकी जैसी छोटी लड़कियों को शारीरिक संबंध बनाने के लिए कहते हैं। उर्फी जावेद ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम अकाउंट पर लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है। इस पोस्ट में उन्होंने बताया है कि उनके अलावा कई लड़कियों ने ओबेद अफरीदी पर आरोप लगाया है कि वह उन्हें शारीरिक संबंध बनाने के लिए कहते हैं। उर्फी जावेद ने अपने पोस्ट में लिखा कि जब अपना काम निकल जाता है तो लोग बदनाम करने लगते हैं। सबसे पहली बात यह कि उन्होंने मेरे शूट के पैसे नहीं दिए हैं। अभिनेत्री ने पोस्ट में आगे लिखा कि जब मैंने उनसे अपने पैसे मांगे तो वह मुझे गलत बोलने लगे। इसके बाद बहुत सी लड़कियां सामने आई और उन्होंने बताया कि वह कैसे उनका शारीरिक शोषण कर रहे थे। इसलिए अब मैंने तय किया है कि यह लड़ाई पैसों से ज़्यादा बड़ी है। मैं ओबेद अफरीदी के खिलाफ लड़ाई लड़ूंगी और सभी को बताना चाहूँगी कि लड़कियां उनके आसपास सुरक्षित नहीं है। मैं मेहनत से अपना काम करती हूँ और अपने खुद के पैसे मांग रही हूँ। यह कोई जुर्म नहीं है। प्रदेश सरकार ने राज्य के अन्य पिछड़ा समुदाय के युवक और युवतियों की सुध ली है। उनके लिए तमाम कल्याणकारी योजनाओं में एक और इजाफा किया गया है। अब इस मंत्रालय ने अन्य पिछड़ा समुदाय के युवक और युवतियों को कौशल्य विकास प्रशिक्षण के लिए योजना लागू करने को मंजूरी दी है। इसके जरिए कम से कम कक्षा दसवीं और उसके आगे की शिक्षा लेने वाले अन्य पिछड़े वर्ग के नौजवानों को परंपरागत और कौशल्य विकास के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रदेश के अन्य पिछड़ा बहुजन कल्याण विभाग ने इस संबंध में शासनादेश जारी किया है। यह प्रशिक्षण योजना maharashtra राज्य अन्य पिछड़ा वर्ग वित्त और विकास महामंडल के माध्यम से लागू की जाएगी। इस प्रशिक्षण कार्यक्रम को कौशल्य विकास विभाग के महास्वयं पोर्टल से जोड़ा जाएगा।
प्रशिक्षण संस्था को स्किल इंडिया पोर्टल पर पंजीयन करना अनिवार्य होगा। इसके बाद महास्वयं की ओर से प्रशिक्षण संस्था का चयन किया जाएगा। प्रशिक्षण के लिए अभ्यर्थियों के चयन के लिए जिला स्तर पर कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। प्रशिक्षण के लिए अभ्यर्थियों को महास्वयं पोर्टल और ओबीसी पोर्टल पर नाम पंजीयन करना अनिवार्य होगा। अभ्यर्थियों के परिवार की वार्षिक आय आठ लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण के लिए अन्य पिछड़ा वर्ग का जाति प्रमाण पत्र, आयु और घर का पता, आधार कार्ड नंबर समेत अन्य दस्तावेज ऑनलाइन जमा करना होगा। कोरोना मामलों में भारी कमी देखी जा रही है। सरकार अब पूरी तरह प्रदेश को अनलॉक करने का लगभग निर्णय दे चुकी है। इस बीच बॉम्बे हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से सवाल किया है कि क्या वह मुंबई की लोकल ट्रेनों में सिर्फ कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए दो टीके ले चुके लोगों को ही यात्रा की इजाज़त देने से जुड़ा पिछले साल का आदेश वापस लेने की इच्छुक है, क्योंकि यह आदेश कानून के मुताबिक नहीं है। मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता और न्यायमूर्ति एम एस कार्णिक की खंडपीठ ने उस जनहित याचिका पर सुनवाई की, जिसमें एमएमआर क्षेत्र में कोरोना संक्रमण से बचाव के दोनों टीके लगाए बिना लोकल ट्रेनों में यात्रा पर पाबंदी लगाई गई है। मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता ने कहा कि जो हो गया वह हो गया, अब नई शुरुआत करते हैं। मुख्य सचिव देबाशीष चक्रवर्ती अदालत को सूचित करे कि क्या राज्य सरकार टीकाकरण के बाद ही लोकल ट्रेन में यात्रा की इजाज़त देने से जुड़ा आदेश वापस लेंगी। बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा कि मुख्य सचिव को इस संबंध में जारी आदेश वापस लेना चाहिए, क्योंकि पूर्व अधिकारी सीताराम कुंटे ने जो आदेश जारी किया था वह कानून के मुताबिक नहीं है। अब कोरोना संक्रमण की स्थिति काबू में है, इसलिए इस आदेश को वापस लेकर लोगों को यात्रा की इजाज़त दे। बता दें कि राज्य सरकार ने पिछले साल जुलाई और अगस्त महीनों में आदेश जारी कर पूर्ण टीकाकरण के बिना लोकल ट्रेनों में यात्रा पर पाबंदी लगा दी थी। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि किसानों की आय दोगुनी करने के लिए कौन से कारगर कदम उठाए जाने चाहिए, इस बारे में नाबार्ड राज्य सरकार से चर्चा करके एक नीति तैयार करे। बता दें कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में maharashtra के लिए छह लाख तेरह हजार पाँच सौ तीन करोड़ रुपए की कर्ज योजना तय की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि नाबार्ड राज्य के लिए कम से कम तीन से पाँच सालों के लिए फोकस पेपर तैयार करे, जिससे पहले साल में बजट और टेंडर प्रक्रिया पूरी होने के बाद शेष दो सालों में काम पूरा हो सके। बैठक में राज्य के कृषि मंत्री दादाजी भूसे ने कहा कि नाबार्ड किसानों को सम्मानजनक तरीके से कर्ज उपलब्ध कराने का प्रयास करे, जबकि राज्य के सहकारिता मंत्री बालासाहेब पाटिल ने कहा कि राष्ट्रीयकृत और ग्रामीण बैंकों को कृषि कर्ज बढ़ाया जाना चाहिए। नाबार्ड ने राज्य के लिए आगामी वित्तीय वर्ष के लिए छह लाख तेरह हजार पाँच सौ तीन करोड़ रुपए की कर्ज योजना तैयार की है, जो मौजूदा ऋण योजना से तीन प्रतिशत अधिक है। इस योजना में कृषि क्षेत्र के लिए एक लाख तिरालीस हजार उन्नीस करोड़ रुपए कर्ज वितरण का लक्ष्य है, जबकि लघु, मध्यम और सूक्ष्म उद्योग के लिए तीन लाख अड़तालीस हजार तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए, अन्य प्राथमिकता वाले क्षेत्र जैसे शिक्षा, गृह निर्माण, अक्षय ऊर्जा, महिला बचत समूह के लिए एक लाख बाईस हजार एक सौ बारह करोड़ रुपए कर्ज उपलब्ध कराए जाएंगे।
maharashtra की दूसरी प्रस्तावित bullet train Mumbai Nagpur bullet train परियोजना का प्रारूप एक माह के भीतर तैयार हो जाएगा। केंद्रीय रेल राज्य मंत्री राव साहेब दानवे के मुताबिक फिलहाल मुंबई nagpur बुलेट ट्रेन परियोजना को अभी मंजूरी नहीं मिली है। इसका डीपीआर तैयार होने के बाद आगे की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। मुंबई nagpur बुलेट ट्रेन परियोजना में दोनों शहरों के बीच 12 स्टेशन होंगे। इनमें शाहपुर, इगतपुरी, नासिक, शिरडी, औरंगाबाद, जालना, महकर, मालेगांव, जहांगीर, करंजा लाड़, पुलगांव, वर्धा और nagpur शामिल है। इस बुलेट ट्रेन की अधिकतम स्पीड 350 किलोमीटर प्रति घंटे होगी, यानी मुंबई से nagpur की यात्रा 4 से 5 घंटे में पूरी की जा सकेगी। सूत्रों के अनुसार इस बुलेट ट्रेन का किराया ट्रेन के मौजूदा एसी फर्स्ट क्लास से डेढ़ गुना अधिक होने का अनुमान है। फिलहाल मुंबई से nagpur के लिए फर्स्ट क्लास ट्रेन टिकट का किराया करीब दो हज़ार नौ सौ रुपये है। रेल राज्य मंत्री ने बताया कि मुंबई से नासिक होकर nagpur जाने वाली बुलेट ट्रेन का विस्तृत परियोजना प्रारूप तैयार करने का कार्य अंतिम चरण में है। मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन का कार्य चल रहा है। मुंबई nagpur राज्य की दूसरी बुलेट ट्रेन होगी। यह बुलेट ट्रेन ठाणे, नासिक, अहमदनगर, औरंगाबाद, जालना, बुल्ढाना, अमरावती व वर्धा से गुजरते हुए उपराजधानी nagpur पहुंचेगी। बुलेट ट्रेन का मार्ग मुंबई nagpur समृद्धि महामार्ग के समानांतर होगा। मुंबई nagpur 736 किलोमीटर लंबी बुलेट ट्रेन पटरी बिछाने के लिए एरियल सर्वे सहित इसका पर्यावरण पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जा रहा है।
राजनीति के रणनीतिकार माने जाने वाले प्रशांत किशोर देश की प्रमुख विपक्षी पार्टियों को साथ लेकर राष्ट्रपति चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को वे राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाने की सोच रहे हैं। तो दुनिया भर में गैस की भारी किल्लत हो गई है और अप्रैल में इसका असर भारत में देखने को मिल सकता है। माना जा रहा है कि कीमत में भारी इजाफा हो सकता है। वहीं बंगाल में कोरोना व 2021 के विधानसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा के कारण राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की लगभग 150 शाखाएं बंद हो गई है। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने इन शाखाओं को मार्च तक पूरी तरह से खोलने का निर्देश दिया है। इसी बीच यूपी के सिद्धार्थनगर की डुमरियागंज सीट से बीजेपी विधायक और प्रत्याशी राघवेंद्र सिंह का विवादित बयान सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने वोटरों को चेताया है। उधर सुप्रीम कोर्ट 10वीं और 12वीं की कक्षा की ऑफलाइन परीक्षा रद्द करने की याचिका पर बुधवार यानी कल सुनवाई करेगा। अदालत ने याचिकाकर्ता को सीबीएसई को याचिका की प्रति देने को कहा है। देश की इन 5 बड़ी खबरों को बिना लाग लपेट विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दिल्ली दौरे के दौरान Political रणनीतिकार प्रशांत किशोर से मुलाकात के बाद राष्ट्रपति चुनाव को लेकर नई चर्चा शुरू हो गई है। कहा जा रहा है कि प्रशांत किशोर देश की प्रमुख विपक्षी पार्टियों को साथ लेकर राष्ट्रपति चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को विपक्षी दल मिलकर राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाने की सोच रहे हैं। माना जा रहा है कि प्रशांत किशोर ने इसी संदर्भ में बात करने के लिए नीतीश कुमार से नई दिल्ली में मुलाकात की है।
इस मुलाकात पर नीतीश कुमार से जब पूछा गया तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा था कि प्रशांत किशोर से उनका पुराना रिश्ता है। हाल ही में तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव और प्रशांत किशोर की हैदराबाद में मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात के दौरान ही राष्ट्रपति चुनाव को लेकर चर्चा शुरू हुई थी। कहा जा रहा है कि इसी दौरान तय हुआ कि राष्ट्रपति चुनाव को लेकर सभी विपक्षी पार्टियों को मंच पर लाया जाए, साथ ही किसी ऐसे चेहरे को इस पद के लिए आगे किया जाए जो सबके लिए स्वीकार्य हो। कहा जा रहा है कि इसी चर्चा के दौरान प्रशांत किशोर ने बिहार के सीएम नीतीश कुमार को राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाए जाने का आइडिया दिया, जिस पर केसीआर तैयार हो गए। प्रशांत किशोर बारी बारी से उद्धव ठाकरे, शरद पवार के अलावा अन्य नेताओं से भी मुलाकात कर चुके हैं। दुनिया भर में गैस की भारी किल्लत हो गई है और अप्रैल में इसका असर भारत में देखने को मिल सकता है। इससे देश में गैस की कीमत बहुत बढ़ सकती है। इससे सीएनजी, पीएनजी और बिजली की कीमतें बढ़ जाएगी। साथ ही सरकार का फर्टिलाइजर सब्सिडी बिल भी बढ़ जाएगा। जानकारों के अनुसार ग्लोबल इकोनॉमी कोरोना के कहर से बाहर निकल रही है और इसके साथ ही एनर्जी की मांग भी बढ़ रही है, लेकिन 2021 में इसकी सप्लाई को बढ़ाने के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए। इन कारणों से गैस की कीमत में काफ़ी तेजी आई है। घरेलू इंडस्ट्रीज पहले ही आयातित एलएनजी के लिए ज़्यादा कीमत चुका रही है। इसका असर अप्रैल में देखने को मिलेगा, जब सरकार ने नेचुरल गैस की घरेलू कीमतों में बदलाव करेगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज के मुताबिक कंपनी अगले महीने कुछ गैस की नीलामी करेगी। बता दें कि देश में घरेलू नेचुरल गैस की कीमतें हर साल अप्रैल और अक्टूबर में तय होती है। अप्रैल की कीमत जनवरी से दिसंबर 2021 की अंतर्राष्ट्रीय कीमतों पर आधारित होगी। इसका मतलब है कि सीएनजी पंद्रह रुपये प्रति किलो बढ़ सकती है, लेकिन अगर तेल की कीमत नहीं बढ़ती है या इसमें गिरावट आती है तो फिर स्थिति अलग होगी। फिलहाल नज़र वैश्विक परिदृश्य पर टिकी है, जहां अहम यूक्रेन की परिस्थितियां बनी है। विश्लेषक इसकी लगातार समीक्षा कर रहे हैं ताकि पहले से ही तैयारी की जा सके। बंगाल में कोरोना व 2021 के विधानसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा के कारण राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की लगभग 150 शाखाएं बंद हो गई है। राज्य में संघ की लगभग 1800 से 1900 शाखाएं हैं। अपने बंगाल दौरे के दौरान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक मोहन भागवत ने इन शाखाओं को जल्द से जल्द फिर से सक्रिय कर मार्च तक पूरी तरह से खोलने का निर्देश दिया है। बता दें कि पिछले हफ्ते मोहन भागवत बंगाल के दौरे पर थे। इस दौरान उन्होंने उत्तर बंगाल व बर्धमान में संघ के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। आरएसएस के दक्षिण बंग प्रांत के प्रचार प्रमुख बिप्लब रॉय ने बताया कि संघ बंगाल के दार्जिलिंग, कलिम्पोंग पहाड़ियों और निकटवर्ती राज्य सिक्किम में अपनी शाखाएं खोलना चाहता है। आरएसएस के शीर्ष पदाधिकारी ने बताया कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की बैठक में इन इलाकों में संगठन को और मजबूत करने का निर्णय लिया गया है। यहाँ संघ की शाखाएं और नियमित रूप से संचालित होगी। आरएसएस ने हाल ही में बंगाल को तीन संगठनात्मक क्षेत्रों में विभाजित किया था और आरएसएस प्रमुख ने तीन क्षेत्रों के पदाधिकारियों के साथ बैठक की थी। बंगाल में आरएसएस के संगठन को मजबूत बनाने पर जोर दिया गया है तथा कोरोना महामारी के कारण बंद शाखाओं को जल्द से जल्द खोलने का भी निर्देश दिया गया है। आरएसएस ने बंगाल में शाखाओं की संख्या दोगुनी करने का लक्ष्य रखा था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण इसमें गतिरोध पैदा हो गया है। हालांकि सेवा कार्य पर जोर दिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए चरण दर चरण मतदान की प्रक्रियाएं लगातार जारी है। साथ ही जारी है नेताओं के विवादित बयानों का सिलसिला। अलग अलग पार्टियों के नेता अपने पाले में अधिक से अधिक वोट बैंक लेने की चाह में विवादित बयानों की पराकाष्ठा पार कर चुके हैं। इस क्रम में अब सिद्धार्थनगर की डुमरियागंज सीट से बीजेपी विधायक और प्रत्याशी राघवेंद्र सिंह का विवादित बयान लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में राघवेंद्र सिंह कह रहे हैं कि क्या कोई मुसलमान हमें वोट देता है, इसलिए जान लो कि इस गांव का जो भी हिंदू अगर दूसरी तरफ जाता है तो वह गद्दार है, उसको सड़क पर मुंह दिखाने लायक नहीं रखना चाहिए। उन्होंने कहा कि पहले मैं कुछ नहीं बोलता था, अब नहीं मानूंगा। विधायक होने के बाद पाँच साल देखूंगा, परखूंगा, समझूंगा और एक बार वार्निंग देने के बाद समझ में नहीं आएगा तो बता दूंगा कि राघवेंद्र सिंह कौन है। उन्होंने यह भी कहा कि जो हिंदू उन्हें छोड़कर किसी और को वोट देगा वो उनका डीएनए टेस्ट करवाएंगे। दरअसल यह पहला मामला नहीं है जब राघवेंद्र सिंह ने कोई विवादित बयान दिया है। इससे पहले भी ऐसा ही विवादित बयान देते रहे हैं और इस मामले में उन पर एफआईआर भी दर्ज हुई थी। डुमरियागंज में छठवें चरण में तीन मार्च को मतदान होगा और दस मार्च को चुनाव परिणाम जारी होगा। सुप्रीम कोर्ट दसवीं और बारहवीं कक्षा की ऑफलाइन परीक्षा रद्द करने की याचिका पर बुधवार यानी कल सुनवाई करेगा। अदालत ने याचिकाकर्ता को सीबीएसई की याचिका की प्रति देने को कहा है। जस्टिस ए एम खानविलकर की बेंच बुधवार को ये सुनवाई करेगी। बता दें कि सोमवार को सुप्रीम कोर्ट इस याचिका पर सुनवाई को तैयार हो गया था। सीजीआई एन वी रमन्ना ने कहा था कि जस्टिस ए एम खानविलकर की बेंच सुनवाई करेगी। वकील प्रशांत पद्मनाभन ने बेंच को बताया कि यह कक्षा दसवीं और बारहवीं के छात्रों की परीक्षा के संबंध में है। कोविड के कारण शारीरिक तौर पर कक्षाएं नहीं हुई है, इसलिए ऑफलाइन परीक्षाओं की जगह ऑनलाइन परीक्षा हो। देश के पंद्रह राज्यों की ओर से संबंधित याचिकाएं दाखिल की गई है। इसे देखते हुए सुप्रीम कोर्ट मामले पर संज्ञान लेने के लिए राजी हुआ है। एक्टिविस्ट अनुभा सहाय श्रीवास्तव ने अर्जी दाखिल कर ऑफलाइन परीक्षा के बजाय वैकल्पिक मूल्यांकन पद्धति से कराने की मांग की है। याचिका में सभी राज्य बोर्ड, सीबीएसई और आईसीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड शारीरिक तौर पर परीक्षाओं को रद्द करने की मांग की है। याचिका में सभी बोर्डों को समय पर परिणाम घोषित करने के लिए निर्देश देने और विभिन्न चुनौतियों का सामना करने के कारण सुधार परीक्षा के विकल्प देने की भी मांग की गई है। याचिका में कहा गया है कि कोविड के कारण शारीरिक तौर पर कक्षाएं नहीं लगी, ऐसे में बोर्ड की परीक्षाओं को ऑनलाइन कराया जाए।
दुनिया भर में यूक्रेन और रूस का तनाव सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है। एक तरफ रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा पूर्वी यूक्रेन के डोनेट्स्क और लुहांस्क को आजाद देश की मान्यता दिए जाने के बाद विवाद और भड़क गया है, तो दूसरी तरफ क्रिप्टो करेंसी को लेकर भी दोनों देशों की अलग-अलग राय है। वहीं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में दोनों देशों के बीच जारी तनाव पर मंथन जारी है।
अंतर्राष्ट्रीय सभा में भारत ने कहा है कि सैन्य वृद्धि हमारे लिए ठीक नहीं हो सकता है। इसी बीच सऊदी अरब में अब से रेड हार्ट इमोजी भेजने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके लिए सजा भी हो सकती है। उधर दिल्ली के एक निजी अस्पताल के डॉक्टरों ने एक 32 वर्षीय अमेरिकी महिला के शरीर से तीन जिंदा कीड़े निकाले हैं, जिसे मेडिकल की भाषा में बॉट फ्लाई कहते हैं। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा पूर्वी यूक्रेन के डोनेस्क और लुहांस्क को आज़ाद देश की मान्यता दिए जाने के बाद विवाद और भड़क गया है। यूक्रेन ने रूस के इस कदम की भर्त्सना की है। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने देश को संबोधित करते हुए कहा है कि यूक्रेन किसी से नहीं डरता है। यूनाइटेड नेशंस में भी यूक्रेन के राजदूत ने दो टूक कहा कि रूस की हालिया कार्रवाई के बावजूद यूक्रेन की सीमाएं अपरिवर्तनीय है। यूक्रेन की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त सीमाएं रूसी संघ द्वारा किसी भी बयान और कामों की परवाह किए बिना अपरिवर्तनीय रही है और रहेगी। कहा जा रहा है कि रूस ने यूक्रेन पर हमले की तैयारी कर ली है। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने पूर्वी यूक्रेन में सैनिकों को भेजने का आदेश दिया है। इसके चलते दुनिया में तनाव की स्थिति पैदा हो गई है। इस बीच यूक्रेन ने भी युद्ध की स्थिति में पीछे न हटने के संकेत दिए हैं। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने कहा कि हम किसी भी तरह का समझौता नहीं करेंगे। हम अपनी एक इंच जमीन भी नहीं देंगे। पूर्वी यूक्रेन के दो क्षेत्रों को रूस की ओर से अलग प्रांत की मान्यता दिए जाने के बाद यूक्रेन का यह रिएक्शन सामने आया है। रूस ने यूक्रेन के डोनेट्स्क और लुहांस्क को अलग प्रांत की मान्यता दी है और इसके साथ ही यहाँ अपने सैनिकों को भी भेजने का फैसला लिया है। जेलेंस्की ने कहा कि रूस यदि मजबूर करता है तो फिर हम लंबी लड़ाई के लिए भी तैयार है। क्रिप्टो करेंसी को रूस ने वैध तो कर दिया है, पर क्रिप्टो करेंसी ट्रेड पर वह सख्त शर्तें भी लगाएगा। रूस के वित्त मंत्रालय ने कहा कि क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करने के लिए ड्राफ्ट रेगुलेशन दाखिल कर दिए गए हैं। इनकी खास बात यह है कि इन रेगुलेशन में क्रिप्टो करेंसी निवेश की ऊपरी सीमा तय की गई है। इसके अनुसार क्रिप्टो में निवेश करने वालों को लिटरेसी टेस्ट भी देना होगा। इस टेस्ट को पास करने वाले रूसी ही एक साल में छह लाख रूबल्स क्रिप्टो में निवेश कर पाएंगे। टेस्ट न देने वाला एक साल में पचास हजार रूबल्स निवेश कर पाएगा। रूस ने 2020 में क्रिप्टो करेंसी को वैध करार दिया था, परंतु इसका पेमेंट में यूज को कभी ऑथराइज नहीं किया गया था। विदेशी क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजों को रूस में लाइसेंस लेना पड़ेगा। वित्त मंत्रालय का कहना है कि ऐसे व्यक्ति को ही क्रिप्टो करेंसी खरीदने और बेचने की अनुमति दी जाएगी जिसकी पहचान की पुष्टि हो जाएगी। इसका मतलब है कि क्रिप्टो करेंसी में कोई निवेशक मनमाना निवेश नहीं कर पाएगा। इसके साथ ही क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने वाले की पहचान जानने के पुख्ता प्रबंध किए जाएंगे। गौरतलब है कि रूस के सेंट्रल बैंक ने जनवरी में क्रिप्टो करेंसी पर बैन लगाने का प्रस्ताव दिया था, परंतु सरकार ने ऐसा नहीं किया था। रूस का वित्त मंत्रालय क्रिप्टो करेंसी को वैध कर निवेश आकर्षित करना चाहता है। दूसरी तरफ यूक्रेन सरकार ने युद्ध के हालातों के बीच क्रिप्टो करेंसी को वैध कर दिया है। वहां की संसद ने क्रिप्टो करेंसी से जुड़े कानून को पास कर दिया था।
यूक्रेन और रूस के बीच बढ़ती तल्खी और युद्ध के गहराते संकट के बीच भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सभा पक्षों के बीच कूटनीतिक और राजनयिक बातचीत का आह्वान किया है। भारत ने कहा है कि सैन्य वृद्धि हमारे लिए ठीक नहीं हो सकता है। यूएनएससी की बैठक में संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति ने कहा कि सीमा पर सैन्य वृद्धि हमारे लिए सही कदम नहीं हो सकता है। हम सभी पक्षों से संयम का आह्वान करते हैं। हम आश्वस्त है कि यह मुद्दा केवल राजनयिक बातचीत के माध्यम से हल किया जा सकता है। हमें तनाव को कम करने की कोशिश करने वाली पार्टियों द्वारा हाल ही में की गई पहलों को जगह देने की जरूरत है। तिरुमूर्ति ने कहा कि रूसी संघ के साथ यूक्रेन की सीमा पर बढ़ता तनाव गहरी चिंता का विषय है। इन घटनाक्रमों से क्षेत्र की शांति और सुरक्षा को कमजोरी होगी। दोनों देशों के नागरिकों की सुरक्षा आवश्यक है। उन्होंने कहा कि बीस हजार से अधिक भारतीय छात्र और नागरिक यूक्रेन के विभिन्न हिस्सों और इसके सीमावर्ती क्षेत्रों में रहते और पढ़ते हैं। भारतीयों की भलाई हमारी भी प्राथमिकता है। बता दें कि रूस और यूक्रेन के बीच चल रही तनातनी के बीच रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कल पूर्वी यूक्रेन के दो विद्रोही और अलगाववादी इलाकों डोनेस्क और लुहांस्क की स्वतंत्रता को मान्यता दे दी है। पश्चिमी देशों की पाबंदी लगाने की चेतावनी के बावजूद रूसी राष्ट्रपति ने राज्य द्वारा संचालित टेलीविजन पर प्रसारित अपने भावनात्मक संबोधन में दोनों इलाकों की स्वतंत्रता की मान्यता दी। सऊदी अरब सख्त नियमों के पालन के लिए जाना जाता है। वहाँ किसी तरह की गुस्ताखी माफ नहीं की जाती है, खासकर यौन उत्पीड़न के मामले में। अब वहाँ की सरकार ने एक और बड़ा फैसला किया है। इसके अनुसार व्हाट्सएप पर रेड हार्ट इमोजी भेजने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। इस नियम के उल्लंघन पर पाँच साल की जेल और बीस लाख रुपए जुर्माने का ऐलान किया गया है। Saudi cyber crime expert Al Muataz Qutbi ने एक बयान जारी करके कहा कि किसी की व्हाट्सएप पर रेड हार्ट इमोजी भेजने को उत्पीड़न माना जाएगा। इसके लिए सरकार ने जुर्माने और जेल की सज़ा का ऐलान किया है। वैसे यह पहला मौका नहीं है जब सऊदी अरब की तरफ से ऐसा कोई नियम लगाया गया हो। इससे पहले पिछले साल नवंबर में सऊदी अरब ने एक व्यक्ति को ग्रुप से हटाने पर भारी जुर्माना लगाया था। अब सवाल यह उठता है कि आखिर कैसे पता लगाया जाएगा कि किसी ने व्हाट्सएप पर किसी को रेड हार्ट इमोजी भेजी है। तो बता दें कि रेड हार्ट इमोजी को प्रतिबंध उस वक्त माना जाएगा जब यह बिना इजाज़त किसी को भी भेजा जाएगा। मतलब अगर कोई शिकायत करता है कि उसे बिना इजाज़त रेड हार्ट इमोजी भेजा गया है तो उसके खिलाफ पाँच साल जेल और बीस लाख जुर्माने पर प्रावधान किया गया है। सऊदी अरब का मानना है कि नया नियम ऑनलाइन उत्पीड़न की घटनाओं को रोकने में मदद करेगा। दिल्ली के एक निजी अस्पताल के डॉक्टरों ने एक 32 वर्षीय अमेरिकी महिला के शरीर से तीन जिंदा कीड़े निकाले हैं, जिसे मेडिकल की भाषा में बॉटफ्लाई कहते हैं। यह एक छोटा कीड़ा जैसा होता है जो इंसानों के अलावा स्तनधारियों के शरीर में आसानी से प्रवेश कर जाता है। 32 वर्षीय महिला के मामले में मया इसिस यानी ह्यूमन बॉटफ्लाई की पुष्टि होने के बाद सफलतापूर्वक इलाज किया गया। मरीज अपने दाई पलक में सूजन के अलावा लाली की शिकायत के साथ अस्पताल आई थी। जांच के दौरान पता चला कि महिला को पिछले चार छह हफ्तों से अपनी पलकों के पीछे कुछ चलता हुआ महसूस हो रहा था। महिला ने अमेरिका में डॉक्टरों से परामर्श लिया था, लेकिन मया इसिस को हटाया नहीं जा सका और डॉक्टरों ने उन्हें राहत देने के लिए कुछ दवाएं देकर डिस्चार्ज कर दिया। इसके बाद वह इलाज के लिए दिल्ली के एक निजी अस्पताल पहुंची। यहाँ डॉक्टर मोहम्मद नदीम ने उनकी सफल सर्जरी की। उन्होंने कहा कि अगर समय रहते मया इसिस को हटाया नहीं जाता तो यह शरीर के कई ऊतकों को नुकसान पहुंचा सकता था, जिसकी वजह से नाक के अलावा चेहरे और आंखों को क्षति पहुंच सकती थी। यहाँ तक कि इसकी वजह से मरीज दुर्लभ किस्म की मेनिंजाइटिस का शिकार भी हो सकती थी और मृत्यु की भी आशंका थी। मयाइसिस धीरे धीरे नरम झिल्लियों को कुतर कर उसके नीचे की संरचनाओं को निगल जाता है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।